अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं जो सिलेबस है हमारा JKSSB class fourth के अंदर साइंस का। तो अब साइंस के अंदर तीन कंपोनेंट है, फिज़िक्स, केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी। तो आज हम डिस्कस जो करने जा रहे हैं वो फिज़िक्स, फिज़िक्स के बारे में देखेंगे कि फिज़िक्स के अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक हैं जो हमने पढ़ने हैं। तो फिज़िक्स के अंदर सबसे पहले हमारे पास आता है लाइट, बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि पिछले साल भी का जो आ, मतलब 2014 के 15 का जो मैंने पेपर देखा था उसमें लाइट से जो एक क्वेश्चन आया हुआ था, सिंपल सा क्वेश्चन आया हुआ था, डायरेक्ट क्वेश्चन आया हुआ था। तो ये जो है बहुत इंपॉर्टेंट बनता है सबसे पहले। उसके बाद है इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी भी इंपॉर्टेंट है, magnetic effect of electric current. उसके बाद है सोर्स, सोर्स ऑफ एनर्जी, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है सोर्स ऑफ एनर्जी। उसके बाद है लाइट, मैंने दो बार लिखा हुआ है सॉरी। तो उसके बाद है ग्रेविटेशन, उसके बाद है वर्क, पावर एंड एनर्जी, और लास्ट पे है हमारा मोशन, फोर्स एंड वर्क। तो ये सब हमने जो है इसके अंदर पढ़ना है। स्टूडेंट्स, मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं है, अगर वॉइस जो है उतनी अच्छी नहीं आती होगी तो please don't mind for that. आज जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के ऊपर है। रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के ऊपर जो टॉपिक है वो हम डिस्कस करेंगे। क्या है ना कि जो मैंने आपको बताया कि जो इसके अंदर क्वेश्चन आया हुआ था वो सीधे क्वेश्चन आया हुआ था कि रिफ्रैक्शन ऑफ लाइट क्या होता है। क्या पता इस बार रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट आ जाए। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा हुआ था कि आ, मतलब जब लाइट जो है ट्रेवल करती है वो जो है अपना पाथ चेंज कर लेती है, वो जो है अपना मीडियम चेंज कर लेती है। जब वो मीडियम चेंज कर लेती है उस फिनोमिना को क्या कहते हैं, रिफ्लेक्शन कहते हैं, रिफ्रैक्शन कहते हैं, और भी दो तीन ऑप्शन थे, तो आपने वहाँ पे टिक करना था रिफ्रैक्शन। लेकिन आज जो हमारा टॉपिक रहेगा वो है reflection of light. Reflection of light क्या होता है कि यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है bouncing back of light. Bouncing back of light का मतलब क्या हो गया कि लाइट का जो है वापस आ जाना, वापस आ जाना, कहाँ से वापस आ जाना, लाइट कैसे वापस आ जाएगी, जब वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ टकराएगी, जब वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ टकराएगी। ऑब्जेक्ट से टकराने के बाद क्या होगा, वो ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टी क्या होनी चाहिए कि वो जो है लाइट को वापस जो है भेजे, वो जो है क्या होनी चाहिए, ओपेक होनी चाहिए, वो ट्रांसपेरेंट नहीं होनी चाहिए, ताकि वो जो है अगर वो ट्रांसपेरेंट होगी तो लाइट पास हो जाएगी उसमें से, अगर लेकिन वो ओपेक होगी तो लाइट वापस आ जाएगी। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं कि जो लाइट का वापस आ जाना जब वो किसी ऑब्जेक्ट के साथ, ओपेक ऑब्जेक्ट के साथ जो है क्या करेगी, स्ट्राइक करेगी और वो जो है वापस आ जाएगी, उसको हम क्या कहते हैं, reflection of light. Direct question आने के चांसेस हैं यहाँ से कि रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट क्या होता है। जब भी आप देखोगे कि कोई ऐसा वर्ड लिखा होगा कि बाउंसिंग बैक लिखा होगा या रिफ्लेक्टिंग बैक, मतलब बैक लफ्ज़ जहाँ पे भी लिखा होगा तो आपने टिक मारना है रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के ऊपर। ओके, तो अब हम देखेंगे कि ये जो टाइप ऑफ रिफ्लेक्शन है उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन आपके नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है। स्पेकुलर रिफ्लेक्शन क्या होता है, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन क्या होता है और मल्टीपल रिफ्लेक्शन क्या होता है। क्या है कि जो स्पेकुलर रिफ्लेक्शन है कि ये एक ऐसा रिफ्लेक्शन है, और जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जो है ना, आपने जो है इस तरह से मानना है कि सपोज मतलब डेली लाइफ में अगर एक एग्जांपल आपने पकड़नी है ना, तो आपने क्या करना है, सपोज ये आपकी दीवार है, आपने क्या किया, एक बॉल जो है हिट करी इस पे, हिट करने के बाद वो क्या करेगी, वो वापस आ जाएगी ना इस तरह से, या यहाँ से आपने बॉल फेंकी वो जो है इस तरह से वापस आ गई, इस तरह से वापस आ गई। तो इसका मतलब क्या हो गया कि लाइट जो है इसी तरह का एक फिनोमिना है, इसी तरह का एक फिनोमिना है कि जब वो किसी ऑब्जेक्ट के ऊपर स्ट्राइक करती है वो जो है वापस आ जाती है, वो जो है वापस आ जाती है। जिस तरह से बॉल को हमने हिट करवाया एक वॉल के ऊपर और वो जो है वापस वहाँ से आ गई। Light is reflection of light is same phenomena. Okay, hope आपने जो है इसको समझा होगा। अब हम पढ़ेंगे स्पेकुलर डिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन क्या होता है। स्पेकुलर रिफ्लेक्शन वो फिनोमिना है, सिंपल फिनोमिना जो रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट है ना, इसी को हम क्या कहते हैं, स्पेकुलर रिफ्लेक्शन कहते हैं। Then is diffused reflection. Diffused reflection वो रिफ्लेक्शन होता है कि जिसमें हमारी सरफेस जो होगी, हमारा जो मिरर होगा। अब यहाँ पे रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट जो है, अब यहाँ पे जो हम मेन फोकस हमारा मिरर के ऊपर होता है, लेंसेज के ऊपर ही होता है। अब जो ऑब्जेक्ट्स में डिस्कस कर रहा, रहा था वो जो है क्या होगा, वो मिरर्स ही हमारे होंगे, वो मिरर्स शीशे ही होंगे, गिलासेस होंगे। ओके, उनके ऊपर जो है लाइट जब हम स्ट्राइक करवाते हैं तो वो वापस आ जाती है, कभी कभार वो उसमें से पास हो जाती है। डिफ्यूज रिफ्लेक्शन की बात हम कर रहे हैं। डिफ्यूज रिफ्लेक्शन वो रिफ्लेक्शन होती है जहां पे हमारी जो सरफेस हो, होती है वो इरेगुलर होगी, उसमें कुछ स्क्रैचेस वगैरह होंगे, पूरी लाइट हमारी वापस नहीं आएगी। उस रिफ्लेक्शन को हम क्या कहेंगे, डिफ्यूज रिफ्लेक्शन, डिफ्यूज्ड है, diffused. Okay, then is multiple reflection. Multiple reflection क्या होता है स्टूडेंट्स? मल्टीपल रिफ्लेक्शन वो रिफ्लेक्शन होती है जहां पे हमारी जो है बहुत सारी लाइटें जो है वापस आ जाएंगी, मतलब बहुत सारे हमारे मिरर्स होंगे, वहां से जो है लाइट रिफ्लेक्ट होके वापस आ जाएगी, उसको हम कहेंगे मल्टीपल। मल्टीपल मीन्स बहुत सारी रिफ्लेक्शंस हो रही हैं, ठीक है। उसके बाद अब हम डिस्कस करेंगे laws of reflection. Laws of reflection क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है और बहुत बार आपने जो है टेंथ क्लास में पढ़ा होगा, अच्छे से पढ़ा होगा, हो-, मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अभी भी याद होगा ये, क्योंकि ये जो है बहुत अपने मतलब टेंथ क्लास में तो बोर्ड के एग्जाम में तो ये वाला क्वेश्चन आता ही आता था, हंड्रेड परसेंट इसके चांसेस होते हैं, होते थे। लेकिन अब फिर भी हम इसको डिस्कस करेंगे यहाँ पे कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होता है। क्या होता है फ्रेंड्स कि हमारे पास एक मिरर होता है, मिरर मिरर क्या करता है, लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। क्या करता है, लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। मैंने यहाँ पे क्या लिया हुआ है, एक मिरर लिया हुआ है। जब मैंने एक रे ऑफ लाइट जो है इस पे फॉल करवाई है, ये जो है ये वाली लाइट जो है मैंने इस तरह से फॉल करवाई इस पे, सपोज यहाँ से क्या होगा कि ये जो है इस तरह से यहाँ की तरह क्या हो जाएगी, रिफ्लेक्ट हो जाएगी। रिफ्लेक्ट मीन वापस आ जाएगी। हाँ, तो स्ट्राइक करने के बाद जब ये वापस आ जाएगी, जो ये रे ऑफ लाइट है जो मैंने यहाँ पे इंसिडेंट करवाई है इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे। जो मैंने यहाँ पे फॉल करवाई है इसको बोलते हैं इंसिडेंट रे। ये याद रखना कि इंसिडेंट रे कौन सी रे होती है, वो रे ऑफ लाइट जो फॉल करती है मिरर के ऊपर, जो, जो हम फॉल करवाते हैं मिरर के ऊपर, that is known as incident ray. और वो रे ऑफ लाइट जो इंसिडेंट होने के बाद मिरर से जो है रिफ्लेक्ट हो जाए उसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टेड रे। यहाँ पे लिखा हुआ है रिफ्लेक्टेड रे, उसको बोलते हैं हम रिफ्लेक्टेड रे। ये याद रखना है, इंसिडेंट रे कौन सी होती है और रिफ्लेक्टेड रे कौन सी होती है। और उन दोनों के बीच में हम एक परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, उन दोनों के बीच में हम एक परपेंडिकुलर ड्रा करते हैं, उसको बोलते हैं हम नॉर्मल। नॉर्मल परपेंडिकुलर, इस तरह से इसका साइन होता है परपेंडिकुलर का, नॉर्मल है। जो दोनों के बीच में परपेंडिकुलर हमने ड्रा किया तो उसको बोलते हैं हम नॉर्मल। अब यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है एंगल आई, एंगल आई और एंगल आर. इसका मतलब क्या हो गया कि एंगल आई का मतलब हो गया angle of incident, angle of incidence, angle of incidence, ये एंगल ऑफ इंसिडेंस यहाँ पे बना रहा है। तो एंगल ऑफ इंसिडेंस क्या होता है, the angle between, angle between incident ray और नॉर्मल, इंसिडेंट रे और नॉर्मल के बिटवीन में जो एंगल होगा उसको हम बोलेंगे angle of incident, angle of incidence, उसको बोलेंगे एंगल ऑफ इंसिडेंस। और जो एंगल आर जो मैंने लिखा हुआ है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, यहाँ पे भी लिखा हुआ है, तो वो एंगल है जो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में बन रहा है। नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे, नॉर्मल और इंसिडेंट रे के बीच में बन रहा है तो एंगल आई, नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में बन रहा है तो एंगल आर. होप स्टूडेंट्स आपने इसको समझा होगा, अगर नहीं समझा तो फिर से समझाने की कोशिश करूंगा कि इंसिडेंट रे वो रे होती है जो मिरर के ऊपर फॉल करवाते हैं हम, रिफ्लेक्टेड रे वो रे होती है जो रिफ्लेक्ट होती है, जब स्ट्राइक करने के बाद जो है वापस आ जाती है, उस रे को रिफ्लेक्टेड रे कहते हैं।
नॉर्मल उसको कहते हैं जो परपेंडिकुलर हम ड्रा करते हैं। Between incident ray and reflected ray के बिटवीन में जो हम नॉर्मल ड्रा करते हैं उसको बोलते हैं परपेंडिकुलर या नॉर्मल। ओके, देन उसके बाद एंगल ऑफ इंसिडेंस किसको कहते हैं? Angle between incident ray and normal, उसको एंगल ऑफ इंसिडेंट कहते हैं। देन उसके बाद एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन, रिफ्लेक्शन किसको कहते हैं? एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन उसको कहते हैं जो एंगल बनाता है एंगल बिटवीन नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच में। होप स्टूडेंट्स आपने जो है इस डायग्राम को अच्छे से समझा होगा। अब मैं बताऊंगा आप, आपको कि लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन क्या होते हैं। अब लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन हमारे पास दो तरह के लॉज, लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन है। फर्स्ट लॉ हमें क्या कहता है? फर्स्ट लॉ हमें ये कहता है कि जो ये इंसिडेंट रे है, इंसिडेंट रे है, जो ये इंसिडेंट रे है और ये जो ये रिफ्लेक्टेड रे है और ये जो नॉर्मल है, all lies in the same plane, सारे एक ही प्लेन में लाई कर रहे हैं। तीनों की तीनों रेज जो हैं, तीनों की तीनों रेज जो हैं एक ही प्लेन में लाई कर रहे हैं। That is जो ये मिरर है इसकी सरफेस के ऊपर स्ट्राइक करने के बाद जो है रिफ्लेक्ट हो जाते हैं। तीनों की तीनों रेज ऑफ लाइट जो है क्या करती हैं, अम, तीनों की तीनों रेज ऑफ लाइट जो है एक ही सेम प्लेन में लाई कर रही हैं, एक ही प्लेन में लाई कर रही हैं। उसके बाद है, अ, ये, ये देखिए यहाँ पे सेम, यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है I dot are, short में लिखा है, इसको आपने पढ़ना है। Incident ray, then refracted ray and normal all lies in the same plane. This is first law of reflection. Then second law हमें क्या कहता है, angle I that is equal to angle R. इसका मतलब क्या हो गया कि angle of incidence is equal to angle of reflection, angle of incidence is equal to angle of reflection. यहाँ पे डायग्राम में देखिए कि जो एंगल आई है वो जो है एंगल are के बराबर है, जितना एंगल आई होगा उतना ही एंगल are होगा कि angle of incidence that is equal to angle of reflection. Hope guys आपने अच्छे से समझा होगा। अब मैं आगे चलता हूँ, आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं क्या है। तो अब हम डिस्कस करेंगे आगे, अब हम देखेंगे कि मिरर्स क्या होते हैं, किस तरह से जो है ये जो मिरर्स हैं, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर, ये कैसे बनते हैं, ये हम देखेंगे। तो ये जो मिरर्स होते हैं ये कैसे बनते हैं। सपोज हमारे पास एक स्फेरिकल मिरर है, ये स्फेरिकल मिरर है, गोल शीशा जैसा है, ठीक है, गिला ये गोल शीशा जैसा है। सपोज इसको मतलब आप, अ, ये करो, अ, तो क्या है कि <clears throat> आपने मान लिया कि हमारे पास एक गोल, अ, स्फेरिकल मिरर है, गोल शीशा जैसा है, उसको हमने जब काटा तो हमारे पास जो है क्या बन गया, कॉनकेव मिरर और कॉन्वेक्स मिरर। कॉनकेव कैसे बनेगा, अगर उसकी आउटर सरफेस जो है पॉलिश्ड होगी, पॉलिश्ड होगी तो कॉनकेव बनेगा। अगर, अ, मतलब सपोज ये स्फेरिकल मिरर था आपका, इसको आपने बीच में से काटा, इसकी जो आउटर सरफेस थी, आउटर वाली सरफेस रिफ्लेक्टिंग सरफेस थी और इनर वाली जो थी पॉलिश्ड थी। पॉलिश्ड का मतलब हो गया कि यहाँ से जो है कोई रिफ्लेक्शन, अ, नहीं होगी, ठीक है, समझ में आया। अब ये जो कॉनकेव मिरर कहाँ से हमने लिया, स्फेरिकल मिरर को काट के जो है हमारे पास कॉनकेव और कॉन्वेक्स मिरर आ जाते हैं। अब हम देखेंगे दोनों के अंदर क्या डिफरेंस है, कॉनकेव मिरर क्या होता है और कॉन्वेक्स मिरर क्या होता है। कॉनकेव मिरर वो मिरर होता है, कॉनकेव, केव का मतलब एक गौर होगी इसके अंदर से, तो अंदर से गौर का मतलब क्या हो गया कि जब लाइट इसके ऊपर पड़ेगी ना, आउटर सरफेस लाइट इसके ऊपर पड़ेगी तो आ, क्या हो जाएगी, वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। इसका मतलब इनर सरफेस इसकी रिफ्लेक्टिंग होगी, रिफ्लेक्टिंग होगी, अंदर से लाइट को रिफ्लेक्ट करेगा और बाहर से पॉलिश्ड होगी, बाहर से कोई रिफ्लेक्शन नहीं होगी। इसको आपने एक शीशे की तरह इमेजिन करना है। एक शीशा हमारा होता है, उसमें क्या होता है कि बाहर वाली साइड क्या होती है, पॉलिश्ड होती है। इसी तरह कॉनकेव मिरर हमारा क्या होता है कि इसकी इनर सरफेस जो है क्या होती है, इनर सरफेस रिफ्लेक्टिंग होती है और आउटर सरफेस क्या होती है, पॉलिश्ड होती है। Then is convex mirror. Convex mirror में क्या होगा, इसका अपोजिट होगा। इसकी जो क्या होगी, इनर सरफेस जो होगी पॉलिश्ड होगी। इनर सरफेस यहाँ पे मैंने लिखा हुआ ये है कि इनर सरफेस इसकी पॉलिश्ड है, लेकिन जो आउटर सरफेस है, आउटर सरफेस इसकी रिफ्लेक्टिंग है। जब लाइट इसके ऊपर आउटर सरफेस पे पड़ेगी वो रिफ्लेक्ट हो जाएगी। दोनों जो है एक दूसरे के अपोजिट है। एक जो है कॉनकेव में क्या है कि इनर सरफेस रिफ्लेक्टिंग है, आउटर पॉलिश्ड है, और कॉन्वेक्स में क्या है कि इसमें जो आउटर सरफेस है वो रिफ्लेक्टिंग है and inner surface is polished. तो आपको डायरेक्ट क्वेश्चन यहाँ से आ जा सकता है कि इनर सरफेस जिसमें क्या होगी, ये पॉलिश्ड होगी, उसको क्या कहेंगे, रिफ्लेक्टिंग, ये उसको क्या कहेंगे, कॉन्वेक्स मिरर कहेंगे। और जिसकी आउटर सरफेस पॉलिश्ड होगी उसको क्या कहते हैं, कॉनकेव मिरर कहते हैं। ठीक है, ये आपने ऑब्जेक्टिव में याद रखना है। ओके, अब हम पढ़ेंगे कुछ टर्म्स, कुछ टर्म्स के बारे में जानेंगे कि क्या क्या हमने इसमें यूज़ करना है। जब हमने इमेज बनानी है उसमें कुछ शॉर्ट टर्म्स में यूज़ करूंगा, वो सब आपने जो है यहाँ पे लर्न करनी है, उनको याद रखना है, ताकि आप जो है इजीली आराम से जो है आगे जो लेक्चर होंगे उनको अंडरस्टैंड कर पाओगे। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे आपको बता देना चाहता हूँ कि ये हमारा एक स्फेरिकल मिरर है, ये स्फेरिकल मिरर है, ठीक है। <coughs> स्फेरिकल मिरर क्या है कि मतलब स्फीयर है, स्फीयर की तरफ है। अब आपको पता है जो ये सेंटर होता है, सर्कल का एक सेंटर होता है, इसका एक सेंटर होता है कि जब हम यहाँ से एक लाइन ड्रॉ करते हैं इसको हम बोलते हैं रेडियस। क्या बोलते हैं, रेडियस। ये सब आपको पता है, ठीक है। तो ये जो सेंटर है ना, स्फीयर का जो सेंटर है, स्फीयर का सेंटर जो है सी इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं सेंटर ऑफ कर्वेचर। क्या बोलते हैं, सेंटर ऑफ कर्वेचर। यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है C denotes for centre of curvature और यहाँ बनाया हुआ है। लेकिन जो ये लाइन होती है ना, इस तरह से हम कुछ लाइन बनाएंगे। अब आप देखोगे आगे आगे, तो इस लाइन को हम बोलेंगे प्रिंसिपल एक्सिस। यहाँ पे मैंने नहीं लिखा हुआ है, लेकिन आप इसको ज़रूर लिखिएगा कि ये जो है क्या है, प्रिंसिपल एक्सिस। ये जो लाइन है हम ड्रॉ करते हैं जो ज्वाइन करती है सेंटर और मतलब सेंटर से होते हुए जो लाइन जाती है उसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल एक्सिस। उसके बाद प्रिंसिपल एक्सिस के बाद क्या है कि जो जब हमने क्या किया, एक कॉनकेव या कॉन्वेक्स मिरर बनाया, उसके अंदर अब यहाँ पे क्या है, सपोज हमारे हमारे पास यहाँ कॉनकेव मिरर है, हमने सेंटर ऑफ कर्वेचर देखा और क्या देखा हमने, और देखा हमने कि प्रिंसिपल एक्सिस किसको कहते हैं। अब जो हमारा, जब हमने यहाँ पे कॉनकेव मिरर ड्रॉ किया, ये वाला देखो और आगे डॉटेड है, ये कॉनकेव मिरर है। उसके बाद जो कॉनकेव मिरर का जो सेंटर होता है ना, सेंटर, सेंटर उसको बोलते हैं pole, pole of the mirror. Pole जो है ये पी से मैंने डिनोट किया हुआ है, pole of the mirror P से डिनोट किया हुआ है, हाँ? यहाँ पे देखिए ये है पोल ऑफ द मिरर. और जो ये एफ है ना, एफ, एफ ये आ गया फोकस, ये क्या आ गया focus, focus. Then C is centre of curvature. और जो हमारा सी और पी, ये बन गई ना लेंथ, सी और पी, सी से लेकर पी तक, यहाँ से ले यहाँ से लेकर यहाँ तक, इसको हम क्या बोलेंगे अब, radius of curvature, radius of curvature. उसके बाद जो डिस्टेंस बिटवीन सी और पी, ये वाला आ गया ना, ये आ गया ना रेडियस ऑफ कर्वेचर। हाँ, तो अगर हम देखेंगे एफ और पी का जो डिस्टेंस है इसको हम बोलते हैं फोकल लेंथ। क्या बोलते हैं, focal length. F stand for focus, P stand for pole of the concave mirror या convex mirror, and C stands for centre of curvature. Distance between focus and pole is called focal length, and distance between C and P, center of curvature and pole, is called radius of curvature. तो ये कुछ टर्म्स थी जो हमने यहाँ पे जो है डिस्कस करनी थी। लिखा हुआ मैंने C stands for centre of curvature, F stand for focus और P stands for pole, C C P means radius of curvature, C P जो डिस्टेंस बिटवीन सी और पी है, this is radius of curvature. Then F P focal length and denoted by F, और रेडियस ऑफ कर्वेचर को हम आर से डिनोट करते हैं। उसके बाद क्या है कि जो हमारा रिलेशन है बिटवीन एफ और P, F stands for focus and F stands for focal length. Focal length और रेडियस ऑफ कर्वेचर के बिटवीन में जो रिलेशन है वो क्या है, focal length that is equal to radius का half, radius of curvature divided by two, radius का half, F is equal to R by two. ये किस तरह आर बाई टू आ जाता है, क्योंकि सी और पी जो फुल लेंथ है ना हमारी, सी और पी, ये ये आ गया ना सी और पी, ये है हमारा क्या, यह है रेडियस हमारा, क्या है रेडियस। अब जो इसका हाफ है, मतलब सेंटर में इसका क्या है, एफ है, तो हमारे पास रिलेशन क्या बन गया है कि रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है किसके फोकल, ये फोकल लेंथ किसके बराबर होता है, F that is equal to radius का हाफ आर बाई टू, है ना। यहाँ से लेकर यहाँ तक जब एफ से लेकर पी तक जब हमारा फोकल लेंथ है तो F is equal to radius का हाफ, ये आपने याद रखना है। यहाँ से भी डायरेक्ट क्वेश्चन आ सकता है आपके एग्जाम में कि focal length that is equal to या relation between focal length and radius of curvature that is equal to, वहाँ पे जो है दिया होगा थ्री बाई टू आर या वन बाई टू आर, वो भी ठीक है, आर बाई टू लिखा होगा। तो आपने जो है जो करेक्ट आंसर होगा वो आपने जो है वहाँ पे टिक करना है। होप स्टूडेंट्स आपने जो है मेरे लेक्चर को एंजॉय किया होगा और इसी तरह से मेरे साथ बने रहे और हम अच्छे अच्छे पॉइंट्स जो हैं डिस्कस करेंगे। और जहाँ पे आपको समझ में नहीं आया होगा, जो भी पॉइंट आपको समझ में नहीं आया होगा तो प्लीज़ कमेंट्स में बता दीजिएगा और ये भी बता दीजिएगा कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया या नहीं आया। Thanks, good day to you.